विमेंस एशिया कप 2024 में भारतीय महिला टीम एक बार फिर से फाइनल में जगह बनाने में कामयाब हुई है। टीम इंडिया लगातार नौवीं बार एशिया विमेंस कप के फाइनल में पहुंच चुकी है और इस बार हरमनप्रीत कौर की कप्तानी में डिफेंडिंग चैंपियन शानदार प्रदर्शन करते हुए बांग्लादेश को रौंद कर यहां पर पहुंचे हैं। बता दें कि इस मुकाबले में पहले टॉस जीतकर बांग्लादेशी कप्तान ने बल्लेबाजी करने का फैसला किया, क्योंकि नॉकआउट मुकाबले में दिन में बहुत गर्मी होती है श्रीलंका में, लेकिन बांग्लादेशी बल्लेबाज पूरी तरह से भारतीय गेंदबाजों के सामने पस्त नजर आए। पहले रेणुका सिंह ठाकुर ने शानदार गेंदबाजी की, जहां रेणुका सिंह ने चार ओवर में दस रन देकर तीन विकेट हासिल किए। उसके बाद बचा कुचा काम Radha Yadav ने चार ओवर में चौदह रन देकर तीन विकेट उनको भी मिले। इसके अलावा Deepti Sharma को एक विकेट मिला, पूजा वस्त्रकर को भी एक विकेट हाथ लगा है। इस तरह भारतीय टीम ने विमेंस एशिया कप के सेमीफाइनल के one of the lowest score पर बांग्लादेश विमेंस टीम को ऑल आउट कर दिया। पूरे 20 ओवर का मुकाबला खेलने के बाद बांग्लादेशी टीम मात्र 80 रन बना पाई थी, जिसके जवाब में Smriti Mandhana और shafaliverma ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए नजर आए और भारतीय टीम को जीत के उस पार पहुंचा दिया है। भारतीय महिला टीम का ये नवा फाइनल है। सात बार एशिया कप भारतीय टीम जीतने में कामयाब हुई है, मात्र एक एशिया कप हारा था, वो भी बांग्लादेश के हाथों। अब देखना होगा कि टीम इंडिया से रविवार को फाइनल में पाकिस्तान और श्रीलंका में से कौन भिड़ता है। आप हमें कमेंट करके बताएं कौन जीतेगा इस बार का एशिया कप। तब तक के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।